जय श्री कृष्णा दोस्तों, कंटिन्यू करते हैं अपने CAPITALGAIN के लेक्चर को। और हम सेक्शन 54 की सीरीज़ को पढ़ रहे थे, उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं। और सेक्शन 54 में जो पहला एग्जाम्पशन हमने देख लिया कि सर एक घर या फिर दो घर जो रहने वाले घर हैं उसको बेचने के बाद अगर हम नया घर खरीदते हैं, अगर उसमें इन्वेस्टमेंट कर देते हैं तो हमें CAPITALGAIN का एग्जाम्पशन मिल जाएगा। लेकिन सर कंडीशन ये है कि उसको 3 साल के अंदर अंदर बेच नहीं सकते उस घर को, या 3 साल के अंदर अंदर उसको पूरा कर लेना है नए घर को की कंस्ट्रक्शन को, या फिर जो हमने पिछले 1 साल में परचेज़ किया या फिर अगले 2 साल में परचेज़ कर रहे हैं, बेचने के अगले 2 साल में या बेचने के 1 साल पहले, वो भी एग्जाम्पशन के लिए काफ़ी है, एग्जाम्पशन मिल जाएगी। लेकिन 3 साल से पहले पहले अगर बेच देते हो तो फिर उस केस में जितना भी आपने एग्जाम्पशन लिया था ना, जितने अमाउंट का, वो उसके कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन से लेस करना पड़ेगा। उसके हमने ऊपर एक एग्जाम्पल भी देख लिया था। लेकिन अब हम करने जा रहे हैं, अगर आप एग्रीकल्चरल पर्पस वाले लैंड को बेच रहे हो, चाहे वो अर्बन लैंड है या रूरल लैंड है, ठीक है, अर्बन लैंड है या फिर रूरल लैंड है, अवेलेबल टू एन इंडिविजुअल और एच यू एफ, ये इंडिविजुअल और एच यू एफ को ही ये एग्जाम्पशन अवेलेबल है। एनी शॉर्ट टर्म और long term capital asset being agricultural land is transferred which was used by the assessee और his parents और हर पेरेंट्स, या तो वो खुद यूज़ कर रहा था या उसके माँ बाप यूज़ कर रहे थे, पेरेंट्स यूज़ कर रहे थे, और H U F for agricultural purpose, और एग्रीकल्चरल पर्पस के लिए यूज़ किया जा रहा था for a period of 2 years immediately before transfer. जिस दिन ट्रांसफ़र किया जा रहा है ना ऐसे प्रॉपर्टी को, उससे पिछले 2 साल में इन्हीं सब चीज़ों के लिए यूज हो रहा था, एग्रीकल्चरल पर्पस के लिए यूज हो रहा था। Assessee has purchase other agriculture land, और उसको बेच के असेसी ने एक नया एग्रीकल्चर लैंड परचेज कर लिया, चाहे वो रूरल एरिया में हो या फिर अर्बन एरिया में, 2 साल के अंदर अंदर अगर ऐसा कर लेता है तो एग्जम्पशन मिल जाएगी। Amount of exemption is investment in new asset और CAPITALGAIN. जितना भी नए असेट में इन्वेस्टमेंट कर रहा है वो बंदा, या फिर CAPITALGAIN जो भी हुआ है, विच एवर इज लोअर, वो एग्जम्पशन आपको मिल जाएगी। एक है डिपॉजिट स्कीम, वो हम पहले भी देख चुके हैं कि ये डिपॉजिट स्कीम क्या है। भाई अगर आप खरीद नहीं पा रहे, इन्वेस्ट नहीं कर पा रहे प्रॉपर्टी में, तो आप ये पैसा डिपॉजिट स्कीम में डिपॉजिट कर दो और फिर आराम से 2 साल के अंदर अंदर परचेज कर लेना, और अगर नहीं कर पाते हो तो फिर टैक्स दे देना। डिपॉजिट स्कीम हमने पहले भी देखा था। अब विड्रॉल ऑफ एग्जेम्पशन क्या है, सेम वही चीज़ है जो हमने सेक्शन 54 में देखा था। अगर एग्जेम्पशन मतलब ये कि 2 साल के अंदर अंदर, या फिर जो आपने परचेज किया है नया लैंड, उसको आप 3 साल तक होल्ड करना पड़ेगा। 3 साल के अंदर अंदर आप ऐसे प्रॉपर्टी को बेच नहीं सकते। तो अगर 3 साल के अंदर अंदर बेच दोगे तो जितने का एग्जेम्पशन आपने ले लिया है ना, वो आपके कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन से लेस कर देंगे।
अब अगला देखने जा रहे हैं compulsory acquisition of land and building forming part of industrial undertaking. ये कंपलसरी एक्विजिशन कई बार क्या होता है, कहीं पे अगर कोई इंडस्ट्री सेटअप करना होता है गवर्नमेंट को, तो वहाँ के सारे खेत लोग, वहाँ के ज़मीन कंपलसरी एक्वायर कर लेते हैं। और कंपलसरी एक्वायर के केस में क्या होगा, ये सभी के सभी टैक्स पेयर को ये मिल जाएगा। लैंड और बिल्डिंग, चाहे वो शॉर्ट टर्म वाले हो या लॉन्ग टर्म वाले हो, असेसी उसको किसके लिए यूज़ कर रहा है, इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग की तरह यूज हुआ था last least two years preceding the date of compulsory. जिस दिन कंपलसरी एक्वायर हुआ है उससे पिछले दो साल में वो अगर इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग की तरह यूज हुआ था तो उसको शिफ्ट कर देते हैं बेसिकली, भाई यहाँ पे इंडस्ट्री नहीं वहाँ पे इंडस्ट्री सेटअप करना है, तो कंपलसरी एक्वायर कर लेते हैं ऐसी प्रॉपर्टी और उसके बदले कहीं और दे देते हैं। तो फिर क्या होगा, assessee has purchase another land और building within a period of three year. जिस दिन उसको कंपलसरी एक्विजिशन के केस में उसको कंपनसेशन दिया जाएगा कि भाई तुम्हारा ज़बरदस्ती हमने ज़मीन ले लिया, ये लो तुम्हारा पैसा, सरकार दे देती है, तो उस पैसे का इस्तेमाल अगले तीन साल के अंदर अंदर लैंड और बिल्डिंग खरीदने में कर दो या फिर कंस्ट्रक्शन में लगा दो, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में लगा दो, तो आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगी। जितना भी आपने इन्वेस्टमेंट किया है ना नए एसेट में, या फिर जो आपका CAPITALGAIN हुआ है, दोनों में जो सब लोअर है उसकी डिडक्शन आपको, एग्जेम्पशन आपको मिल जाएगी। फिर मैं डिपॉजिट स्कीम वाली बात है, वही चीज़ है, मैं बार बार एक रिपीट करने की ज़रूरत है ही नहीं कि भैया अगर आपके पास टाइम नहीं है उस डिपॉजिट फंड में पैसा लगा दो और तीन साल के अंदर अंदर नया असेट नई जगह परचेज कर लो। अगर नहीं कर पाओगे तो फिर वो एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी, टैक्स देना पड़ जाएगा। और ये विड्रॉल ऑफ एग्जेम्पशन हमने देख ही लिया है, उसी सेम तरीका है विड्रॉल ऑफ एग्जेम्पशन का कि तीन साल के अंदर अंदर एक्विजिशन कंस्ट्रक्शन नहीं हुआ तो एग्जेम्पशन वापस ले लेंगे और जो जितना भी एग्जेम्प्ट हुआ है वो आपके कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन से घटा देंगे। अब देखने जा रहे हैं फोर्थ पॉइंट है long term capital gain from any asset but investment should be in bonds of N H A I और आर ई सी और नोटिफाइड बॉन्ड। सभी टैक्स पेयर, मतलब ये किसी भी टाइप के असेट से अगर आपको लॉन्ग टर्म CAPITALGAIN हुआ है तो उस पैसे को आप बॉन्ड में इन्वेस्ट कर दो। National highway authority of India N H A I, कि भाई एन नेशनल हाईवे बनाने के लिए पैसा चाहिए सरकार को, उसके बॉन्ड लो, पैसा दो गवर्नमेंट को, आर ई सी है, नोटिफाइड बॉन्ड है, तो आपको डिडक्शन मिल जाएगा। कंडीशन क्या है, लॉन्ग टर्म कैपिटल असेट होनी चाहिए, इन्वेस्टमेंट आपको करनी है एन एच ए आई के बॉन्ड में, आर ई सी के बॉन्ड में, और एनी बॉन्ड जो तीन साल बाद रिडीम होंगे issued by other authority but notified by central government for the purpose, central government he notify करती है ऐसे बॉन्ड को, उसमें आपको छः महीने के अंदर अंदर ट्रांसफ़र जिस दिन किया है ना आपने, उसके छः महीने के अंदर अंदर उस बॉन्ड को परचेज करना होगा, तो आप लॉन्ग टर्म CAPITALGAIN पे टैक्स देने से बच जाएंगे।
Sir amount of exemption is investment in new asset और long term capital gain whichever is lower. कितना एग्जेम्पशन मिल जाएगा? जितना पैसा आपने नए असेट में लगा दिया, बॉन्ड में जितना पैसा आपने लगा दिया, या फिर जितना आपको लॉन्ग टर्म CAPITALGAIN हुआ था, दोनों में जो कम है उतने की एग्जेम्पशन आपको मिल जाएगी। अब ये सवाल उठता है कि सर कितना इन्वेस्ट कर दें? Maximum investment in one financial year is 50 lakh. एक साल में आप सिर्फ बॉन्ड में 50 लाख ही इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसका मतलब ये कि अगर आप मान लेते हैं कि 1 मार्च को बेच रहे हैं तो 1 मार्च के बाद 6 महीने के अंदर अंदर आपको बॉन्ड में पैसा लगाना है। तो 1 मार्च से लेके 31 मार्च में अगर आपने 50 लाख लगा दिया तो वो भी डिडक्शन मिल जाएगी, और 1 अप्रैल से लेके अगले 5 महीने में अगर लगा देते हो तो 6 महीने में 50-50 लाख मतलब 1 करोड़ की डिडक्शन मिल जाएगी। क्योंकि वो क्या लिमिट बोल रहा है, एक फाइनेंशियल ईयर में 50 लाख का ले सकते हैं। तो भाई मार्च में मैं 50 लाख के बॉन्ड खरीद लूंगा तो एक फाइनेंशियल ईयर वहाँ खत्म हो गया, दूसरे फाइनेंशियल ईयर की शुरुआत में 50 लाख रुपए के बॉन्ड खरीद लूंगा तो 1 करोड़ की तो डिडक्शन मैक्सिमम ले सकते हैं। ठीक है, one or more originals during the financial original asset और asset are transfer the subsequent should not exceed 50 lakh. तो वही ये 50 लाख की लिमिट है। Withdrawal of exemption, if the new asset is transferred within 3 year of its acquisition or converted into money, exemption will be taken back and the amount of exemption earlier given under section 54 EC will become long will become long term capital gain of the year in which the assessee commits the default. अगर आप 3 साल के अंदर अंदर ऐसे बॉन्ड को बेच देते हो तो जिस साल में आप बेचोगे वो आप उसी साल में CAPITALGAIN कंप्यूट हो जाएगा और CAPITALGAIN आपको देना पड़ेगा, टैक्सेबल हो जाएगा। अगला देखते हैं, long term capital gain from any asset but investment should be in units of a specified money. Long term capital gain किसी भी असेट से हुआ है और आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं किसी स्पेसिफाइड फंड में कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कहाँ कर रहे हैं, स्पेसिफाइड फंड में कर रहे हैं, तो यहाँ भी आपको 6 महीने के अंदर अंदर आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा और एक फाइनेंशियल ईयर में मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट 50 लाख की है और investment made by an assessee in long term specified asset out of capital arising transfer of one or more originals during the financial year in which the original asset और asset are transfer and the subsequent financial year should not exceed 50 lakh. तो 50 लाख से ज़्यादा की एग्जेम्पशन आप नहीं ले सकते। Withdrawal of exemption if the new asset transfer, अब 3 साल के अंदर अंदर अगर आप असेट को जो स्पेसिफाइड यूनिट आपने परचेज की है वो अगर बेच देते हो तो जो भी एग्जेम्पशन आपको मिली है उसको टैक्स कर दिया जाएगा। आगे देखते हैं, sale of any long term capital asset other than a residential house. अब आपके पास एक ऐसी प्रॉपर्टी जो रेजिडेंशियल हाउस नहीं है और आप उसको बेच रहे हो, उस पर आपको लॉन्ग टर्म CAPITALGAIN हुआ है, तो फिर क्या करें, ये इंडिविजुअल और एच यू एफ की को ही मिलेगा और जो टैक्स पेयर है उसको एक परचेज करना होगा या कंस्ट्रक्ट करना होगा एक रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी।
जो भी साल कितने टाइम में, या तो ट्रांसफ़र से एक साल पहले के दौरान आपने कोई परचेज किया हो, या ट्रांसफ़र के दो साल के अंदर अंदर, या फिर तीन साल के अंदर अंदर कुछ नया घर बना लेना। कंस्ट्रक्शन के लिए तीन साल, खरीदने के लिए दो साल मिल रहे हैं, तो आपको डिडक्शन मिल जाएगा। Under section 54F, exemption is available only if the date of transfer of the original asset or the taxpayer does not own more than one residential house property. ये तभी मिलेगा जिस दिन उसके पास एक से ज़्यादा more than one residential unit उसके पास ना हो, तभी उसके पास एक से ज़्यादा घर ना हो, तभी वो जब नया घर खरीदेगा तो एग्जेम्पशन मिल जाएगी। लेकिन कैसे, अमाउंट ऑफ एग्जेम्पशन क्या होगा, लॉन्ग टर्म CAPITALGAIN को डिवाइड करो नेट सेल कंसिडरेशन और कॉस्ट ऑफ न्यू हाउस। मतलब 50 लाख नए असेट 80 लाख का बेचा है और लॉन्ग टर्म CAPITALGAIN हुआ मुझे 20 लाख, तो ये एक फॉर्मूला बन जाएगा और यहाँ पे जो अमाउंट आएगा इतने की हमें एग्जेम्पशन मिल जाएगी। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं टाइम से तो भैया ये डिपॉजिट स्कीम में पैसा लगाओ, मतलब डिपॉजिट स्कीम में पैसा जमा कर दो, और अगर तीन साल के अंदर अंदर नहीं कर पा रहे हो और लिमिट एक्सपायर हो गई है तो आपको लॉन्ग टर्म CAPITALGAIN हो जाएगा। ऐसे असेट को अगर तीन साल के अंदर अंदर बेच देते हो तो एग्जेम्पशन विड्रॉ भी हो जाएगी। यही सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई है। ये भी वही चीज़ है, विड्रॉल ऑफ एग्जेम्पशन के बारे में लिखा गया है, कोई नई चीज़ नहीं, बार बार वही सेम कॉन्सेप्ट। हर 54 की सीरीज़ के हर सेक्शन में आपको डिपॉजिट स्कीम और एग्जेम्पशन एक्सपायर का सेम कॉन्सेप्ट है। नाउ अब हम बढ़ रहे हैं मिसलेनियस पॉइंट्स की तरफ। ये मिसलेनियस पॉइंट है क्या, और उसके बाद हम कुछ क्वेश्चंस भी देख लेंगे। ये लास्ट अगला जो हमारा लेक्चर होने वाला है बिल्कुल लास्ट लेक्चर होगा CAPITALGAIN का, तो उसमें हम कुछ मिसलेनियस पॉइंट्स देखेंगे और उसके कुछ क्वेश्चंस भी कवर करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपने CAPITALGAIN के चैप्टर को फिनिश करने के लिए। तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स।